Good morning kids. Welcome to GK class. Take out your GK notebooks. Today we are going to learn about domestic animals. Yes. In previous video, ma'am has taught you what are domestic animals. Miss ने आपको पहले भी बताया है कि डोमेस्टिक एनिमल्स क्या होते हैं. Animals which live with us as a pet or we found them nearby our house. वो एनिमल्स जो एज अ पेट हमारे घर पे रहते हैं या हमें अपने घर के आसपास मिलते हैं। So let's start. Can you name them? Few of them. Yes, cow. C O W, cow. Cow को हम घर पे रखते हैं और एज अ पेट, और काउ हमें क्या देती है? Milk. Cow gives us milk. Yes, right. Second pet animal या डोमेस्टिक एनिमल कौन है? डॉग। मोस्ट ऑफ लोग डॉग को एज अ पेट अपने घर में रखते हैं और जो डॉग एनिमल होता है वो ह्यूमन बीइंग का क्या होता है? बेस्ट फ्रेंड होता है। Third, cat. Cat. Number four, goat. G O A T, goat. Number five, horse. H O R S E, horse. Goat भी किड्स लोग अपने घर में एज अ पेट रखते हैं और इसका मिल्क भी लोग पीते हैं। ओके, जैसे काउ का मिल्क हम लोग लेते हैं वैसे ही गॉट का भी हम मिल्क लेते हैं। हॉर्स मेनली आप लोग घर में जब रखते हैं तो वो राइडिंग के भी काम आता है और लोड उठाने के लिए भी काम में आता है। Number six, hens. H E N, hen. Seven, fish. F I S H, fish. And number eight, Sheep. S H double E P sheep. So kids, here are few domestic animals which people used to keep at their house. इनको हम हाउस में भी रखते हैं अपने कुछ लोग अपने फार्म पे रखते हैं। ओके किड्स आपको ये एनिमल्स अपने आसपास देखने को भी मिलते होंगे। आपने cow dog cat goat horse hen fish sheep ज़रूर देखे होंगे अपने आसपास, है ना किड्स? और किड्स आप इन एनिमल्स को भी लर्न कर सकते हैं और अदर डोमेस्टिक एनिमल्स भी आप लर्न कर सकते हैं। Okay kids, bye bye, see you in the next video.